नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope कि मस्त होगे, बिंदास होगे, स्वस्थ होगे। तो मैं अश्वनी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके स्पेशल छोटी सी फैमिली Technical Study ज्ञान में, जहां पर हम लेकर आ गए हैं बिल्कुल स्पेशल क्लास जो कि होने वाला है प्रैक्टिस सेट नंबर 38 होने वाला है। किसके लिए लाभप्रद होगा भाई? ये UPPCL, UPRVUNL TG2 और ऑल टेक्निकल एग्जामिनेशन के लिए। और साथ ही साथ हम आपसे डिस्कस करना चाहेंगे कि बिल्कुल नए पैटर्न पे आधारित क्वेश्चन है, बिल्कुल एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, सभी को यहाँ पे हम फुल सॉल्यूशन के साथ आपके साथ एक्सप्लेन करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे जुड़ने का कोशिश करिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि पहली बार चैनल पे आए हो तो चले जाओ प्लेलिस्ट में, वहाँ पे आपको मल्टीपल वीडियोस मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं लेके चलता हूँ, ज़्यादा समय लूंगा नहीं। जी बिल्कुल लाइव क्लास चल रहा है, ये प्रीमियर लाइव है, ठीक है, प्रीमियर लाइव क्लास चल रहा है, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे जुड़ने की कोशिश करेंगे। सभी का देखिए कमेंट आना चाहिए, सभी का प्रैक्टिस लगातार होते रहना चाहिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, कह रहा है कि working voltage of any S F six circuit breaker is, किसी S F six circuit breaker का कार्यकारी वोल्टेज होता है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पे, बहुत ही प्यारा ऑप्शन, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, इनमें से आपको राइट आंसर करके बताना है, ठीक है। जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं सभी लोग यहाँ पे वीडियो जरूर आंसर दीजिएगा। अपना जो टेस्ट है, जो प्रैक्टिस सेट मैं आपके लिए ला रहा हूँ रोजाना, वो बिल्कुल सार्थक होना चाहिए, सभी का आंसर सही होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ लास्ट में जरूर बताइएगा कि आपने कितने आंसर दिए यहाँ पे, कितने आंसर आपके सही हुआ, ठीक है। तो चलिए भाई यहाँ पे लेके चलेंगे हम आपको राइट आंसर की तरफ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 36 केवी से 760 केवी तक, ठीक है ना। तो यहाँ पे यदि हम बात करें कि एस एफ सिक्स गैस प्रयोग करने का जो मुख्य कारण होता है यह होता है कि यह एक इलेक्ट्रोनेगेटिव गैसेज होती हैं। एस एफ सिक्स क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव गैसेज होती हैं। साथ ही साथ इसके हम निम्न गुण की यदि बात कर लें तो यह एस एफ सिक्स क्या होता है, एक कलरलेस होता है। एस एफ सिक्स क्या होता है, रंगहीन होता है। और यदि मैं बात करूं यह क्या होता है, गंधहीन होता है, विषहीन और गैस ज्वलनशील गैसेस, जैसे हम इसको कह सकते हैं non toxic and nox inflammable gases होती हैं, ठीक है ना। और साथ ही साथ एस एफ सिक्स गैस क्या होता है, एक स्थिर और निष्क्रिय गैस माना जाता है, ठीक है। यदि मैं बात करूं एस एफ सिक्स का जो घनत्व होता है वो हवा के घनत्व से 5 गुना अधिक होता है। इस बात को भी राइट डाउन रख अपने पास रखिएगा। और साथ ही साथ ये भी आप लोग ध्यान से सुने कि एस एफ सिक्स हवा की तुलना में उच्च तापीय चालकता रखती है, ठीक है। तो इतने सारे एक्सप्लेनेशन थे यहाँ पे।
यदि हम यहाँ पे बात करें ये भाई क्या है, एस एफ सिक्स क्या होता है, एक प्रकार का सर्किट ब्रेकर होता है, ठीक है। तो कौन-कौन से सर्किट ब्रेकर होते हैं कोई कमेंट करके बता सकता है। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूँगा तो यहाँ पे जो सर्किट ब्रेकर होते हैं तो आपको लास्ट में, वीडियो के लास्ट में एक बार जरूर कमेंट करके बताइएगा कि कौन-कौन से एस एफ सिक्स, अ, कौन-कौन से, अ, टाइप्स ऑफ सर्किट ब्रेकर होते हैं, उनका रेंज कितना होता है, एक बार जरूर बताइएगा। कल की जो वीडियो होगी उसमें जरूर उस बंदे का नाम लेंगे जो एकदम राइट आंसर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, A is the right answer था भाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि corona effect can reduce by, कह रहा है कि कोरोना प्रभाव को द्वा-, किसके द्वारा कम किया जा सकता है। कह रहा है कि सिल्वर लेमिनेटेड कंडक्टर्स यूजेस, ठीक है, चांदी लेपित conductors, by application of solid conductors, ठोस, ठोस कंडक्टर्स के उपयोग। फिर कह रहा है limiting gas, uh, gap between conductors, conductors के बीच समुचित अंतराल, निगलेंस ऑफ बैलेंस लोड, सम-, अ, संतुलित भार की अवहेलना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू के यहाँ पे फटाफट सभी के यहाँ पे आंसर आना चाहिए। और यहाँ पे यदि बढ़ेंगे राइट आंसर की तरफ तो बिल्कुल क्या हो जाएगा, C is the right answer हो जाएगा, ठीक है। लिमिटिंग गैप बिटवीन कंडक्टर, ठीक है, सभी के यहाँ पे आंसर आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, कह रहा है कि in a series circuit total resistance is calculate using the formula. देखिए बहुत इजी है, यहाँ पे ज़्यादा कुछ हमें एक्सप्लेन करने की नीड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ज़्यादा, अ, यहाँ पे, अ, बिल्कुल सभी को, सभी का यहाँ पे आंसर फटाफट फटाफट सभी का आंसर आना चाहिए भाई। तो बिल्कुल यदि मैं यहाँ पे राइट आंसर की तरफ चलूंगा तो क्या हो जाएगा, B is the right answer हो जाएगा, ठीक है। कैपिटल आर इक्वल टू मतलब total R equal to R one plus R two plus R three हो जाएगा, ठीक है ना। सभी क्या होंगे, ऐड होंगे, ठीक है, इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे इजी था, बट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आया हुआ था, इसीलिए यहाँ पे हमने इसको मेंशन भी कर दिया, ठीक है। तो कह रहा है in wave, uh, in a wave winding number of parallel path is, एक वेव वाइंडिंग में समांतर पथों की जो संख्या होती है कितनी होती है, जल्दी से कमेंट करके बताएं। दो चार छः आठ, ठीक है, जल्दी से सभी का यहाँ पे कमेंट आ जाना चाहिए बच्चा। यहाँ पे मैं यदि बात करूंगा मित्रों तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि एक समाकक्ष में निम्नलिखित संस्थापना, संस्थापना करने की आवश्यकता है। सिक्स एम्पियर के तीन पिन वाले आठ सॉकेट, चालीस वाट वाली दस ट्यूब लाइटें और दस सीलिंग फैन और पांच एग्जॉस्ट फैनें हैं। सर्किट की संख्या कितनी होगी, यहाँ पे पूछ रहा है संख्या, सर्किट की डैश संख्या की जरूरत पड़ेगी, छः दस आठ चार, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे भाई, सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे, फटाफट सभी के आंसर आना चाहिए।
ठीक है, सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूँ तो देखिए पहली बात यहाँ पे क्या कह रहा है कि सिक्स एम्पियर के तीन पिन वाले आठ सॉकेट हैं, ठीक है, चालीस वाट वाले आ, क्या है दस ट्यूब है, तो चालीस इंटू टेन कर दीजिए, चार सौ वाट हो जाएगा भाई, ठीक है। फिर कह रहा है कि दस सीलिंग फैन है, तो यहाँ पे यदि हम निकालें कि इसके लिए क्या हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका हो जाएगा टेन इंटू वन सिक्सटी, कहने का मतलब क्या हो जाएगा सोलह सौ वाट, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक फैन क्या कर रहा है 160 वाट क्या कर रहा है, बियर कर रहा है, तो फाइव पाँच फैन के लिए निकाल लो भाई, तो पाँच फैन के लिए क्या हो जाएगा फाइव इंटू वन सिक्सटी, तो क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे 800 वाट हो जाएगा, ठीक है, 800 वाट हो जाएगा। अतः यहाँ हम बात करें यहाँ पे पूर्ण वाट यदि हम निकालें टोटल, तो क्या हो जाएगा 400 प्लस 1600, अब कितना आया था 800 आया था, ठीक है, 800 आया था, कितना हो जाएगा अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ वाट हो जा रहा है, ठीक है, क्लियर है सभी को। तो आईएस के नियमानुसार यदि हम बात करें तो एक सर्किट में 800 वाट तथा तीन पिन सॉकेट से अधिक नहीं लगाए जा सकते मित्रों, ठीक है। अतः आवश्यक जो सर्किट जो संख्या होगी वो हम यहाँ पे निकाल लेंगे। कैसे निकाल लेंगे कि भैया 2800 के अपान 800 कर दो, ठीक है, तो यहाँ पे निकल के आ जाएगा 3.5 के लगभग। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये हो जाएगा कि चार सर्किट की आवश्यकता हमें पड़ सकती है, तो D is the right answer हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इतने सारे एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन थे और बिल्कुल जिसको नहीं आ रहा होगा उसको भी आई थिंक आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है मित्रों, कह रहा है कि what is the full form of the UPS. कह रहा है uninterrupted power supply, uninterrupted positive supply, uninterrupted power supply, फिर कह रहा है भाई कि अनइंटरप्टेड पावर पावर क्या सप्लाई, ठीक है, अंडर लूप पावर सप्लाई। तो यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है, फटाफट सभी का आंसर आना चाहिए, बिल्कुल इजी है। तो मैं यदि वहाँ पे राइट आंसर की तरफ चलूंगा तो क्या हो जाएगा, C is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि triode is a loop wire, wire winding coil, wire coil, straight wire, ठीक है। ट्रायड एक है, क्या है, जल्दी से यहाँ पे आंसर देके बताएं भाई। तो देखिए होता क्या है कि ट्रायड एक प्रकार की क्या होती है, एक तार की कुंडलित कॉयल होती है। ट्रायड का जो प्रयोग करते हैं प्रारंभ में इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में किया जाता था, परंतु इसमें हानियों की अधिकता के कारण इस समय इसका प्रयोग नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम बात करेंगे तो आधुनिक युग में जो ट्रायड के स्थान पे ट्रांजिस्टर या फिर डायोड का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। डायोड निम्न के वोल्टेज पर कार्य करता है, सभी को पता है। डायोड के जो प्रयोग से क्या होता है, रेक्टिफायर आसानी से वर्क करता है, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पे एक्सप्लेनेशन होंगे, बट यहाँ पे जो जो पॉइंट्स हैं कि आपको यहाँ पे याद क्या रखना है हमने आपको बता दिया। तो यहाँ पे क्या है, बी प्रकार का, मतलब B is the right answer हो जाएगा, वायर वाइंडिंग कॉयल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि which type of motor is suitable for traction work, जल्दी से बताएं भाई, बहुत इजी है। कह रहा है कि संकरण, संकर्षण कार्य के लिए किस प्रकार की मोटर उपयुक्त है, ठीक है। DC series motor, synchronous motor, compound motor and induction motor, सभी के यहाँ पे आंसर आना चाहिए। तो यहाँ पे यदि मैं राइट आंसर की बात करूंगा तो डीसी सीरीज मोटर, ठीक है, A is the right answer हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, सभी का। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि in a carbon resistor resistor colour code is first red then yellow then brown and silver is and then value of resistance is. कह रहा है एक कार्बन प्रतिरोधक पर रंगों का कोड इस प्रकार है, पहले लाल है, फिर पीला है, फिर भूरा और अंत में सिल्वर है, तब यहाँ पे क्या वैल्यू होगा। तो इसको निकालने के लिए हमेशा आपको याद रखना है आर इक्वल टू होता है ए बी इंटू टेन के पावर सी, ठीक है, प्लस माइनस डी, ठीक है, इसे याद रखिएगा। ए यहाँ पे क्या है, ए है पहले रंग का कोड है, बी क्या है भाई, दूसरे रंग को के कोड के बराबर ज़ीरो, मतलब कि जैसे वहाँ पे यदि कोड दिया है दो तो उसके लिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, ज़ीरो लिखेंगे, ठीक है, डबल ज़ीरो। और सी क्या है, तीसरे रंग का कोड। डी क्या है, वो निम्न वैल्यू पे निर्भर करता है, रंगों पे निर्भर करता है। जैसे गोल्डन के लिए क्या होता है, प्लस माइनस फाइव परसेंट, ठीक है, सिल्वर के लिए होता है प्लस माइनस टेन परसेंट, यदि कोई कलर न दिया हो तो उसके लिए हमेशा लेते हैं प्लस माइनस ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे यदि आप कैलकुलेट इसको करते हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा, तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है आयोग के द्वारा, ठीक है, ऑप्शन गलत है, बात याद रखिएगा। तो इसको जब आप सॉल्व करते हो, ठीक है, तो आपको याद रखना है कि क्रम संख्या जो कोड होता है जीरो से लेके कितना होता है, जीरो से लेके नाइन तक होता है, ठीक है, zero one two three four five six seven eight nine तक होता है। सभी रंगें उसके होते हैं, जैसे ब्लैक जीरो पे होता है, वन पे ब्राउन होता है, टू पे रेड होता है, थ्री पे ऑरेंज होता है, फोर पे येलो होता है, फाइव पे ग्रीन होता है, सिक्स पे ब्लू होता है, सेवन पे वायलेट होता है, एट पे ग्रे होता है एंड नाइन पे क्या होता है, वाइट होता है। तो इस प्रकार से यदि आप यहाँ पे इस सूत्र में रखते हो तो आपको क्या मिल जाता है, आर इक्वल टू निकल के आएगा 240 प्लस माइनस टेन परसेंट निकल के आएगा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया आपको भाई, बिल्कुल कमेंट करते रहिएगा सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, कह रहा है कि earth leakage circuit breaker is also known as, किसके नाम से जाना जाता है भाई। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, सभी के यहाँ पे आंसर आना चाहिए। सभी लोग को यहाँ पे ऑप्शन ध्यान से पढ़ेंगे, उसके बाद आप लोग राइट आंसर बताएंगे, ठीक है। तो यदि मैं यहाँ पे राइट आंसर की बात करूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि rating of domestic mixer X, ठीक है, घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति क्या होती है? बहुत इजी है, आराम से आप लोग बता सकते हो। तो यहाँ पे यदि मैं राइट आंसर की बात करूँगा क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा, 100 टू 160 वाट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, कह रहा है कि what is the unit of illumination, ठीक है, प्रदीप, प्रति, प्रदीपन का मात्रक क्या है, जल्दी से यहाँ पे बताएँ। बहुत इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा समय लेने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, D is the right answer हो जाएगा, लक्स, ठीक है ना, क्या होता है, lux is the right answer हो जाएगा आपका, ठीक है, क्या हो जाएगा भाई, lux is the right answer हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, कह रहा है कि breather is used in transformer for, बहुत ईजी है, इसको मैंने डिस्कस भी किया है Transformer की क्लास में। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आप यहाँ पे अब अपना आराम से पढ़ें, उसके बाद यहाँ पे राइट आंसर देने की कोशिश करें, तेजी में राइट आंसर आना चाहिए सभी का, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूँगा राइट आंसर का तो क्या हो जाएगा, बहुत ही परफेक्ट, जो ए आंसर दे रहे होंगे A is the right answer हो जाएगा, ठीक है। एब्जॉर्ब मॉइस्चर फ्रॉम एयर, ठीक है, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने आपको थ्योरी क्लास में Transformer में बताया हुआ है, जाके आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि material use for making permanent magnet, स्थायी चुंबक बनाने के लिए उपयोगी सामग्री जो होता है क्या होता है, जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके बता दें भाई सभी लोग। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, C is the right answer हो जाएगा, कार्बन स्टील का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि the device use for the measurement of insulation resistance of wiring is, ठीक है, वायरिंग इंसुलेशन प्रतिरोध को मापने के युक्ति प्रयोग किया जाता है, जल्दी से यहाँ पे बताएँ, बहुत ही इजी है, यहाँ पे ज़्यादा समय लेने की देखिए ज़रूरत है नहीं भाई, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे फटाफट फटाफट सभी का आंसर आना चाहिए। तो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे D is the right answer हो जाएगा, मैगर का यूज़ करते हैं, ठीक है, मेगर का यूज़ करते हैं, इस बात को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि alternator works on the principle of, बहुत इजी है, सभी को बताना है यहाँ पे, Lenz law, Faraday law, Ampere's law, Ohm's law, ठीक है ना। सभी लोग यहाँ पे सही आंसर देंगे, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा भाई, B is the right answer हो जाएगा, फैराडे लॉ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि maximum efficiency in DC generator when, ठीक है, जब आ, आ, कह रहा है कि एक जनरेटर में अधिकतम दक्षता तभी होगी जब, तो इसमें से आपके पास चार ऑप्शन है, सभी लोग यहाँ पे बताएँगे कि किस कौन सा इसमें से ऑप्शन सही होगा। तो मैं यदि मैं बात करूँगा तो B is the right answer होगा, variable loss is equal to the constant loss, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, कह रहा है कि lumen per watt is unit of, बहुत ईजी है, सभी का यहाँ पे आंसर आना चाहिए। I think हमें ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे, तो सभी का यहाँ पे आंसर आना चाहिए भाई। जी मैं बात करूंगा राइट आंसर का तो क्या हो जाएगा, B is the right answer हो जाएगा, ल्यूमिनस एफिशिएंसी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आ, <clears throat> कह रहा है कि which of the following is low maintenance motor, ठीक है ना। कह रहा है कि, अ, synchronous motor, DC motor, slip ring motor, induction motor, ठीक है। तो सभी लोग यहाँ पे आंसर दे दिए भाई, सभी लोग का आंसर आना चाहिए और बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए सभी का। तो यहाँ पे बात करूँगा क्या हो जाएगा, D is the right answer हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, इंडक्शन मोटर, प्रेरक मोटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है भाई, कह रहा है कि in lead acid battery electrolyte is used, sodium chloride, hydrochloride, sulphuric acid, amino, ammonium, sulphate, ठीक है ना, अमोनियम सल्फेट जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूँगा तो क्या भैया C is the right answer हो जाएगा, sulphuric acid is the right answer हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि उद्दीपन लैंप का पावर फैक्टर क्या होता है, जीरो होता है, इकाई होता है, अग्रगामी होता है, पश्चगामी होता है। तो जल्दी से यहाँ पे सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे, ज़्यादा समय मत लीजिएगा, ठीक है। फटाफट फटाफट सभी के यहाँ पे आंसर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, B is the right answer हो जाएगा। क्या हो जाता है भाई, यूनिटी होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन कह रहा है कि in a in, uh, in AC circuit value of form factor, एक एसी सर्किट <clears throat> में फॉर्म फैक्टर का मान होता है, कितना होता है, बहुत ईजी है, ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है, राइट आंसर आ जाना चाहिए। तो बिल्कुल क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा वन पॉइंट वन वन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि in motor overload relay is generally use for, ठीक है ना, मोटर में ओवरलोड रिले का प्रयोग सामान्यतः के लिए किया जाता है। जल्दी से यहाँ पे बताएँ, चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, बहुत ही आसानी से आप बता सकते हो, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे तो बिल्कुल ये मैं राइट आंसर की बात करूँगा तो क्या हो जाएगा, C is the right answer हो जाएगा, ठीक है ना, ओवरलोड प्रोटेक्शन, ठीक है, क्या हो जाएगा, C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि, अ, soldering flux is used for aluminium soldering, ठीक है। कह रहा है कि एल्यूमिनियम पर टंग, अ, टंगाई के लिए, सोल्डरिंग के लिए किस सोल्डरिंग, अ, गालक फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। चार ऑप्शन आपके पास है, सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे भाई, सभी लोग जितने लोग भी जुड़े हैं सभी लोग का आंसर आना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पे यदि बात करूँगा तो क्या हो जाएगा, B is the right answer हो जाएगा, जिंक क्लोराइड, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि for narrow place which type of P, uh, uh, pliers is use, ठीक है। कह रहा है कि संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए किस प्रकार के प्लायर्स का उपयोग किया जाता है, ठीक है। चार आप प्लायर्स का नाम यहाँ पे दिया हुआ है, आपको राइट आंसर बताना है, ठीक है ना। सभी लोग यहाँ पे राइट आंसर देंगे भाई, तो बिल्कुल यदि मैं बात करूँगा तो क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा मित्रों, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कह रहा है कि जर्मेनियम एंड सिलिकॉन आर, जर्मेनियम और सिलिकॉन होते हैं। जल्दी से यहाँ पे बताएं, बहुत इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल क्या होते हैं भाई, सेमी कंडक्टर होते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि drum which is used in, ठीक है ना, ड्रम स्विच का जो उपयोग होता है किसमें किया जाता है, drum switch is use in किसमें किया जाता है। चार ऑप्शन आपके पास है, सभी का यहाँ पे आंसर आना चाहिए। सो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा होगा, कंटेंट अच्छा लग रहा होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, D is the right answer हो जाएगा डेकोरेटिव लाइटिंग सिस्टम में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि in an AC circuit the total resistance is called capacitance, reactance, inductance, impedance, ठीक है। जल्दी से बताएं, क्वेश्चन नंबर 28 आपकी स्क्रीन पे है भाई। तो यहाँ पे यदि मैं बात करूंगा राइट आंसर का, तो सीधी सी बात है, बहुत ही प्यारा सा राइट आंसर निकल के आएगा। क्या हो जाएगा भाई, इम्पीडेंस हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा भाई, impedance is the right answer हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। अच्छा एक चीज़ और बताएं भाई कि इम्पीडेंस का जो फार्मूला होता है कौन बताएगा, एक बार ज़रूर आप लोग कमेंट करके हमें बताएंगे, ठीक है ना। इम्पीडेंस को हम क्या करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं, तो इसके लिए फार्मूला आपको बताना है, ठीक है ना, बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि identification of dash is find by end rule, ठीक है, magnetic pole, magnetic flux, magnetic circuit, magnetic field, ठीक है। सभी लोग यहाँ पे आंसर देंगे भाई, बिल्कुल ताबड़तोड़ तरीके से राइट आंसर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is the right answer हो जाएगा, मैग्नेटिक क्या होना चाहिए, मैग्नेटिक पोल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा। कह रहा है कि what is the simple and easy method of artificial respiration, ठीक है, कृत्रिम श्वसन की साधारण और आसान विधि क्या है, जल्दी से यहाँ पे बताएं। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है ना, जल्दी से यहाँ पे बताएंगे तो बिल्कुल यदि मैं राइट आंसर की बात करूंगा तो क्या हो जाएगा भाई, D is the right answer हो जाएगा, मुंह से नाक वाली विधि, ठीक है, mouth to nose, mouth to nose method, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। पहली बार चैनल पे आए तो कर लो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे पावरफुल कंटेंट बनाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तो अपना ख्याल रखें, मस्त रहिए। Thank you so much for the watching video.